हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विनय और आप लोग देख रहे हो BinayTech. तो मैं आज आप लोग को बताने जा रहा हूँ how to change password by the help of internet banking in SBI. मैं आप लोग को फुल डिटेल में बताऊंगा और स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर करके बताऊंगा, ठीक है। तो अगर आप लोग YONO SBI में लॉगिन हो और कुछ इस टाइप का आप लोग को प्रॉब्लम दिखा रहा है, please log in to W W dot online S B I dot S B I using your internet banking credential and change your login password. तो आप लोग को ये वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कैसे आप लोग चेंज कर सकते हो और ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले आप लोग को SBI का ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो online S B I dot S B I है, ठीक है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, पर्सनल बैंकिंग, कॉर्पोरेट बैंकिंग। तो यहाँ पे मैं लॉगिन करने जा रहा हूँ और फिर कंटिन्यू टू लॉगिन। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं SBI का लॉगिन पेज में। यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है, लेकिन यहाँ पे जो है पासवर्ड को आप लोग को अगेन चेंज करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग को फॉरगेट यूजर नेम और लॉगिन पासवर्ड जो है उसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारा ऑप्शन आप लोग को मिलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फॉरगेट माई लॉगिन पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ और फिर नेक्स्ट। और यहाँ पे पूरा डिटेल आप लोग को एंटर करना है, user name, account number, my country, country, mobile number और फिर डेट ऑफ बर्थ और फिर यहाँ पे कैप्चा एंटर करके सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं ये डिटेल भरने जा रहा हूँ अभी। और उसके साथ ही आप लोग को एटीएम कार्ड का डिटेल यहाँ पे चाहिए होगा, ठीक, और फिर या फिर प्रोफाइल पासवर्ड। मैं जनरली यहाँ पे प्रीफर करता हूँ एटीएम का डिटेल, ठीक है, या फिर आप लोग अप्रोच कर सकते हो बैंक, ठीक है, वहां से आप लोग चेंज कर सकते हो। और फिर सबमिट और ओटीपी जो है आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आएगा, उसको यहाँ पे एंटर करना है और फिर कंफर्म। और यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है, using ATM, ATM card detail, using profile password, reset your login password with branch activation. ये लंबा प्रोसीजर है, ठीक है। मैं यहाँ पे एटीएम कार्ड डिटेल के थ्रू करने जा रहा हूँ और फिर सबमिट। और जो भी कार्ड एक्टिवेट है यहाँ पे आप लोग को चॉइस करना है और फिर कंफर्म। और यहाँ पे कार्ड होल्डर का नेम, वैलिडिटी, पिन और फिर कैप्चा एंटर करके आप लोग को नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। और वैलिडेशन जो है सक्सेसफुल लिख रहा है और क्लिक here पे क्लिक करना है। और यहाँ पे जो है न्यू लॉगिन पासवर्ड, दोबारा वो पासवर्ड को एंटर करके सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और फिर सबमिट। और आप लोग देख सकते हो your login password has been reset successfully लिख रहा है, ठीक है। क्लोज करना है आप लोग को। और यहाँ पे आप लोग को यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है।
और फिर इधर आप लोग एम पिन से एंटर कर सकते हो या फिर यूज़र नेम से एंटर कर सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम के थ्रू एंटर करने जा रहा हूँ और आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आ रहा है और मैं YONO SBI में लॉगिन हो चुका हूँ, ठीक है। और ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो गया है, ठीक है। तो इस तरह आप लोग ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो SBI का। तो अगर आपके लिए ये वीडियो यूजफुल है please to like, share, comment and subscribe to my channel BinayTech. Thank you.